Hello everyone, welcome to my YouTube channel Dr. Shandilya lectures. आज की इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा CISF की जो ग्यारह सौ उनचास पोस्ट निकली है, जो कि हेड कांस्टेबल या फायर कांस्टेबल के रिगार्डिंग है। पहले तो मैं इस पीडीएफ को वाइट से डार्क कर दूं क्योंकि आपकी आंखों पे जोर पड़ सकती है इससे, है ना। तो देखिए ये डार्क हो गई और थोड़ा सा इसे जूम भी कर दूं। मैं फटाफट आपको इसके बारे में बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए, ये जो है सबसे पहले ये है ग्यारह सौ उनचास पोस्ट के लिए, और ये सिर्फ मेल ही डाल सकते हैं। जो भी मेल कैंडिडेट हैं वो इसको अप्लाई कर सकते हैं, फीमेल कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल नहीं है। तो जो सिर्फ मेल हैं वही इस चीज़ के लिए एलिजिबल है। ओके, और ये जो पोस्ट है टोटल ग्यारह सौ उनचास है, हर एक स्टेट और हर एक यूनियन टेरिटरीज़ के लिए ये अलग-अलग दी हुई है, जैसे हर एक स्टेट के लिए है। इसकी यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म की सबमिशन की देखें यहाँ पे तो उनतीस एक दो हज़ार बाईस से लेके चार मार्च दो हज़ार बाईस तक है। तो ये काफ़ी लंबा चौड़ा डेट है आपका। इसके पहले ही जो ये क्लोजिंग डेट है ये चार मार्च, तो इससे पहले आप अप्लाई कर दीजिए, है ना। और क्लोजिंग टाइम भी यहाँ पे दिया हुआ है। तो आप लोग देखिए क्या होता है, कोई भी सर्वर का जो क्लोजिंग डेट और क्लोजिंग टाइम होता है उस टाइम पे जाके सर्वर इशू आने लगती है, वहाँ पे अपलोड या फिर कुछ ऐसा एरर आने लगेगा आपको, तो आप उससे पहले इस चीज़ को फिलअप कर दें। ओके, तो मैं यहाँ पे सब कुछ बता देता हूँ, है ना। और आपका ट्वेल्थ होना चाहिए, ट्वेल्थ बेस्ड है तो ट्वेल्थ आप पास आउट होना चाहिए। यदि आपका साइंस स्ट्रीम नहीं है तो आप ये वीडियो मत देखिए, क्योंकि जिस जिनका साइंस है वही अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। ओके ना। तो अब आगे बढ़ते हैं। यदि आप नए हैं तो हमारे इस channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और चाहे तो आप शेयर कर भी सकते हैं, आपके हाथ में बात है। क्योंकि यदि आप कहीं पे ग्रुप बना के पढ़ रहे हैं और आप डिफेंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप ये वीडियो दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली ये डिफेंस की फॉर्म है तो डिफेंस में आपको सुबह उठ के दौड़ना होगा या फिर फिजिकल एक्सरसाइजेज या फिर पीईटी या पीएसटी के लिए आपको अच्छे ग्रुपिंग की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। तो आप इस चीज़ को शेयर भी कर सकते हैं अपने दोस्तों से। तो ओके my dear friends, आगे बढ़ते हैं यहाँ पे। तो डेट आपको पता चल गया यहाँ पे। देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि ये चीज़ आप जो अप्लाई करेंगे, ये फॉर्म, ये अप्लाई करने के लिए आप सबसे पहले मेल हो और इंडियन सिटीजन्स, है ना, इंडियन सिटीजन मेल। और ये जो कांस्टेबल की पोस्ट या फिर फायर कांस्टेबल की पोस्ट है, है ना, और ये तीन लेवल की पेमेंट होगी जो कि इक्कीस हज़ार सात सौ से लेके sixty nine thousand one hundred तक रहेगी। बाकी यहाँ पे दिया हुआ है ये सब फालतू की जानकारियाँ हैं, मैं सब कुछ आगे आपको बता दूंगा, है ना। इसमें आपको पीईटी देना होगा, उसके बाद पीएसटी देना होगा और फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल। ओके, तो देखिए मैं यहाँ पे आपको बताना चाहता हूँ सबसे पहली बात कि पीईटी के बाद जो पीएसटी होगी आपका इसी में आपका चेस्ट का एक्सपेंशन देखा जाएगा पी पीएसटी में, है ना। कुछ एरर आ रही है, कुछ फ्लक्चुएट हो रही है, तो फिर भी हम लोग यहाँ पे देखते हैं। ऑनलाइन मोड से आपका एप्लीकेशन लिया जाएगा, है ना। और यहाँ पे दिया रहा है फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट जो पीईटी होगा और उसके बाद पीएसटी होगा। अब देखो उसके बाद जो है रिटर्न होगा और रिटर्न के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या फिर मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन, है ना। अब देखिए यहाँ पे रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन उसी को कहा जाता है। उसके बाद फिर आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी और आपकी जो एग्जामिनेशन होगी वो एग्जामिनेशन कैसा होगा, ओ एम आर बेस्ड, यानी कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट या फिर O M R, O M R based होगा, है ना। ज़्यादातर अब तो ऑनलाइन ही होते हैं, ये होगी। और इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, मैं ये भी बता देता हूँ। सिर्फ दो लैंग्वेज में ये एग्ज़ाम कंडक्ट किए जाएंगे, इंग्लिश और हिंदी, तो अदर लैंग्वेज नहीं है, क्योंकि मैंने यहाँ पे शुरुआती में ही बताया कि आपका साइंस स्ट्रीम होना चाहिए, है ना। अब आगे बढ़ते हैं, मैं फटाफट सब कुछ बता देता हूँ। डेट आपको पता चल ही गया, सारे स्टेट और यूनियन टेरिटरीज के हैं जो, और ये इसके अपने ऑफिशियल वेबसाइट से भरे जाएंगे फॉर्म। और देखिए आपके एडमिट कार्ड भी इसी वेबसाइट पे आएगा, है ना। और देखिए मैं यहाँ पे सब कुछ बता देता हूँ। आपकी हाइट जो है वो 170 होनी चाहिए, 170 सेंटीमीटर, और हाइट अनुकूल आपकी वेट होगी। ओके, हाइट के रेशियो में आपका वेट होना चाहिए, और साथ में वेट कितना, 60 प्लस या फिर इसके अराउंड मान लीजिए, यदि इतनी हाइट है तो। और वेट आपको मैंने बता दिया। और देखिए हाइट में रिलैक्सेशन जो है वो आ, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ दिया गया है। तो जो कुछ कुछ रेजिमेंट है, मतलब जो डोगरा है, कुमाऊँ है, इस टाइप से जो उधर के जो बिलोंग करते हैं ना, सिर्फ उनके लिए है। और रिलैक्सेशन की बात करें इसमें तो सिर्फ रिलैक्सेशन एज में दिया गया है, एस टी, एस सी और ओ बी सी, जहाँ पे ओ बी सी के लिए तीन साल है ना। और एज जो है ये क्या है, सत्रह से लेके तेईस तक। तो सत्रह साल से लेके तेईस साल के बीच में यदि आप हैं तो आप ये चीज़ अप्लाई कर सकते हैं। आइए फटाफट से आगे की और जानकारियाँ आपको मैं यहाँ पे बता दूँ। देखिए यहाँ पे सारे स्टेट और यूनियन टेरिटरीज़ के यहाँ पे दिए गए हैं, है ना। और मैं यहाँ पे सबसे पहले बता देना चाहूँगा, दो तीन स्टेट का मैं बता देता हूँ, बाकी आप वीडियो को पॉज कीजिए या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कमेंट सॉरी कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कीजिएगा तो वहाँ पे मैं पिन कर दूंगा इस चीज़ को, या फिर आप इसका ऑफिशियल वेबसाइट से भी जाके डाउनलोड कर सकते हैं। हालांकि ये जो पीडीएफ है इस पे ज़्यादा ध्यान नहीं दीजिए, आप लोग को अभी सबसे पहले ध्यान देने की जो ज़रूरत है वो है आपके प्रिपरेशन के रिगार्डिंग, है ना, और साथ में आपके फिजिकल के रिगार्डिंग। ये चीज़ तो मैं यहाँ पे बता ही रहा हूँ। चलिए जैसे मैं बिहार का बता देता हूँ, तो बिहार में एंटायर स्टेट का यदि देखा जाए तो सत्ताईस है और नक्सल एरिया का तीस है, तो यहाँ पे अट्ठावन और पैंसठ सीट है। उसी तरीके से मैं यहाँ पे और झारखंड और उत्तर प्रदेश का देख लेता हूँ। तो देखिए उत्तर प्रदेश का जो यहाँ पे दिया गया है, उत्तर प्रदेश का टोटल एक सौ बारह है, जिसमें हर एक कैटेगरी का है, रिजर्व, अनरिजर्व, जो भी एक्स वाई जेड। आइए आपको यहाँ पे झारखंड का दिखा देता हूँ। तो झारखंड में आपका एटीन, अठारह और सिक्सटी नाइन यहाँ पे टोटल दिया हुआ है। ओके, हम्म, ये आपका झारखंड का है ना, सात और अट्ठाईस, अठारह और सिक्सटी नाइन ये टोटल। और ये देखिए यहाँ पे S C, S C, O B C का कितना है, अनरिजर्व का कितना है, ई डब्ल्यू एस का कितना है, ये चीज़ यहाँ पे दिया गया है। अब देखिए वैकेंसी जो होगा वो सारे स्टेजेस के आधार पे होगा और ये वेबसाइट इसका दिया हुआ है। और इसमें दस परसेंट जो वैकेंसी है वो रिजर्व किया गया है किसके लिए, एक्स सर्विसमैन के लिए, है ना। देखिए एक्स सर्विसमैन वही होंगे जो रिटायर्ड हैं या फिर समय से पहले जिन्होंने, जिनका वो हो गया है, जैसे आर्मी, नेवी वगैरह वगैरह। पर जो एक्स सर्विसमैन के जो डॉटर हैं, डॉटर या फिर सन या फिर वो एडॉप्टेड हैं या फिर खुद का है, तो वो इस चीज़ के लिए एप्लीकेबल नहीं होंगे। वो लोग एक्स सर्विसमैन वाला कॉलम में टिक नहीं लगाएंगे। ठीक है, यहाँ पे दे रहा है कि as the vacancies have been earmarked state या फिर यूनियन टेरिटरी वाइज, तो मैंने दिखाई दिया है किसकी कितनी है। Candidate selected for appointment are liable to serve anywhere in India, मतलब जो सेलेक्ट हो जाएगा वो इंडिया में कहीं भी भेजे जा सकते हैं। देखिए अब यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं age limit, sorry age limit जो है सत्रह से तेईस नहीं, अठारह से तेईस है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि video को पूरा देखिए। अठारह से तेईस है एज लिमिट। और एस सी एस टी के लिए यहाँ पे रिजर्वेशन दिया गया पाँच साल के लिए, ओ बी सी के लिए तीन साल के लिए, एक्स सर्विसमैन के लिए भी तीन साल के लिए। अब देखिए यहाँ पे जो चिल्ड्रन है वो वैसे ही चिल्ड्रन को यहाँ पे छूट दिया जाएगा जो चिल्ड्रन मतलब जिनके पेरेंट विक्टिम हैं उन्नीस सौ चौरासी के या फिर कम्युनल रायोट्स ऑफ 2002 इन गुजरात, गुजरात में जो हुई थे दंगे उनमें, तो उनको फिर जो अनरिजर्व है पाँच साल, ओबीसी के लिए आठ साल, एस सी एस टी के लिए दस साल यहाँ पे दिए गए हैं छूट।
फिजिकल स्टैंडर्ड्स की बात यहाँ पे देख ही रहे हैं, आपकी हाइट 170 और ये 82 85 सेंटीमीटर दिया गया है। मिनिमम एक्सपेंशन आपका 5 सेंटीमीटर होना चाहिए। और देखिए यहाँ पे इस चीज़ में फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में आपका यहाँ पे क्लियरली नहीं दिया गया है कि अदर जो कास्ट कैटेगरी है उसके लिए क्या रिजर्वेशन है, है ना। तो वो रिजर्वेशन यहाँ पे नहीं दिया गया। ये रिजर्वेशन जो है रिलैक्सेशन दिया गया है, सिर्फ यहाँ पे देख लीजिए किस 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 के लिए रिजर्वेशन दिया गया है। कैंडिडेट्स जो कि हिल एरिया से है, और हिल एरिया में कैसा तो गढ़वाल या फिर कुमाऊं, हिमाचल प्रदेश में गोरखा है, डोगरा है, मराठा है, सिक्किमीज है, तो ऐसे के लिए यहाँ पे दिया गया है। तो देखिए उनका हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, तो चेस्ट इतना से इतना एक्सपेंशन होगा, तो मिनिमम एक्सपेंशन तो पाँच सेंटीमीटर होना ही चाहिए आपका, है ना। तो ये तो मेडिकल टर्म कहती है, बाकी आप देख सकते हैं, लेकिन नॉर्मल के लिए यहाँ पे नहीं है। वेट का मैंने बताया कि प्रोपोर्शनल टू हाइट और एज के अनुकूल ये होगा। अब देखिए वही चीज़ यहाँ पे मेडिकल स्टैंडर्ड का दे रहा है, टैटू नहीं होना चाहिए, सीधा समझिए टैटू नहीं होना चाहिए। आप डिफेंस का प्रिपरेशन करें टैटू नहीं होना चाहिए, लेकिन फिर भी आपका लेफ्ट हैंड पे टैटू है और मान लीजिए आपका जो आर्म है या फिर बाजू है तो उस बाजू का एक चौथा वन बाय फोर्थ में ही से कम, इतना या इससे कम में आपका टैटू बना हो तो आप एलिजिबल होंगे। लेकिन ये नहीं कि आप सुनील हैं तो सुनील जो है बबीता के नाम की टैटू बनवा लिया है तो वो एलिजिबल होगा, वो नहीं एलिजिबल होगा। आप कोई भी धर्म से बिलोंग करते हैं तो उस धर्म के रिगार्डिंग कोई सिंबल है तो वो चल सकता है, जैसे सरदार जी लोग बनवाते हैं, एज एग्जांपल मैं दे रहा हूँ। और या फिर आपने बचपन में नाम अपना गुदवाया है तो वो तो वो भी बस उसी टाइप से होना चाहिए। पर ये नहीं कि आप मेल हैं तो उस पर कुछ और नाम लिखा हुआ है, अपना नाम होना चाहिए तभी। अब सीधी सी बात आप समझिए कि टैटू नहीं होना चाहिए, यदि है तो आपका उसका भी कुछ रूल्स हैं, उतने के अंदर होना चाहिए, नहीं तो फिर टैटू इज़ not allowed. अब देखिए डेट ऑफ बर्थ जो होती है वो तो सबको पता है, बच्चे बच्चे को पता होता है कि डेट ऑफ बर्थ मैट्रिकुलेशन की सर्टिफिकेट में होती है या फिर उसके लेवल का जो सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन होती है उसमें होती है, वही एक्सेप्ट किया जाएगा। और आपको मैं बता दूं कि आप फॉर्म भरने जाएंगे तो आप प्लस टू तक के सारे जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो अपने साथ कैरी करेंगे या फिर उसके रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए, है ना। तो ये हो गई आपकी बात। यहाँ पे अब एक्स सर्विसमैन के लिए दिया गया है, इनके लिए क्या रिजर्वेशन का है आप देख लेंगे। हालांकि एक्स सर्विसमैन अब भरते हैं नहीं, पर फिर भी होते हैं कुछ ऐसे, तो वो देख लेंगे यहाँ पे उनका क्या रिलेटेड है, है ना। अब देखिए जो यहाँ पे मैंने दिया गया है कि age concession reservation is not allowed to the sons daughter and dependents of ex serviceman, ये चीज़ मैंने बताया। चिल्ड्रन मीन्स कैसा, सन और डॉटर, तो यहाँ पे एडॉप्टेड भी चल सकते हैं। देखिए यहाँ पे क्लियरली दिया हुआ कि एडॉप्टेड भी चल सकते हैं।
है ना। अब यहाँ पे देखिए और भी बहुत सारे यहाँ पे हैं। एक्स सर्विसमैन कैसा होना चाहिए वो भी यहाँ पे दिया गया है। मैं यहाँ पे ज़रूरी जानकारी आपको बता देता हूँ। एज रिलैक्सेशन के लिए मैंने बता दिया है आपको। देखिए जिस स्टेट के रिगार्डिंग आप भरेंगे उसका आपको डोमिसाइल या परमानेंट सर्टिफिकेट होना चाहिए, और आपके एग्जामिनेशन के बाद आपके मेरिट लिस्ट निकलेगी उस स्टेट के रिगार्डिंग, फिर आपका सिलेक्शन का प्रोसेस होगा। ये चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है। सब चीज़ को मैं यहाँ पे शॉर्ट में समझा देता हूँ। जो पॉइंट नहीं है वो मैं नहीं बताऊँगा, आप लोग हर पॉइंट को मत देखिए, मेरी बातें सुनते रहिए, आपको यहीं से मिल जाएगी सारी जानकारियाँ। एप्लीकेशन कहाँ पे होगा, ये यहाँ पे इसका अपना ऑफिशियल वेबसाइट है जो कि W W dot C I S F R E C T T dot in, मतलब रिक्रूटमेंट डॉट इन, यहाँ पे इसका एब्रीविएशन है। ओके, आइए आगे देखते हैं। देखिए मैं सबसे पहली बात जो यहाँ पे बताऊंगा, देखिए आपकी जो फ़ोटो है वो क्लियर होना चाहिए। अरे यार 2022 में है आप और आप एक जवान यंग है और आप डिफेंस में जा रहे हैं, तो आपके पास कम से कम H D, H D quality वाली फ़ोटो होनी चाहिए, जिसको स्कैन करें स्कैनर पे तो उसकी क्लियर सब कुछ क्लियर विजन आए। एप्लीकेशन रिजेक्ट होने के सबसे बड़ी रीज़न ये भी होती है कि आपका सिग्नेचर पता चला कि ब्लर है, है ना, ऐसा सिग्नेचर कर रहे हैं जो कि पता नहीं चला है, तो आप अपना सिग्नेचर पहले क्लियर क्या कीजिए, है ना, जिससे पता चले। जैसे कि कोई सुनील है तो वो क्लियर अपना सिग्नेचर जैसे करते हैं तो उस टाइप की सिग्नेचर करेंगे, ये नहीं कि सुनील है तो ऐसे ऐसे लिख दिया, ऐसा कुछ नहीं है ना। उसके बाद आपको फोटोग्राफ जो होनी चाहिए वो क्लियर होनी चाहिए, कोई भी ब्लर नहीं होनी चाहिए, डॉक्यूमेंट्स पे जितनी भी जानकारियाँ वो सही होनी चाहिए। नहीं तो बहुत बार ऐसे होता है कि आप फॉर्म फिलअप कर देते हो और पता चलता है कि अरे मैंने तो अपना नाम, मेरा नाम सुनील था, मैंने सुनीला लिख दिया, तो अब तो इशू होगी ना, फिर तो आपको फ्रेश फॉर्म भी अप्लाई करेंगे तब भी आपको इशू, और किए हैं तो उससे आपको एग्जामिनेशन दे नहीं पाएंगे, एलिजिबल हो नहीं पाएंगे। तो ये चीज़ को थोड़ी कंसिडर कीजिए। आप पढ़ाई करते हैं, आप प्रिपरेशन करते हैं, आप साइंस के स्टूडेंट रह चुके हैं, तो ये सब चीज़ आप वहाँ पे बारीकी से चेक कीजिए, फिर आप सेव कीजिए, उसके बाद आगे बढ़िए, है ना, ताकि बाद में वहीं पे एडिट कर सकें। और फाइनल कंफर्मेशन के बाद आप एक बार अच्छे से चेक भी कर लीजिए, क्योंकि ये फॉर्म जो है CISF की, ये एक ही बार अप्लाई होगा, आप दोबारा अप्लाई नहीं कर सकते। एक बार ख़त्म हो गया तो बस ख़त्म हो गया, फिर तो आप भर ही नहीं सकते।
तो ये इस चीज़ की सबसे बड़ी आपको अटेंशन देने की पॉइंट है, है ना। तो ये चीज़ आप अटेंशन देंगे। और देखिए आपका सिग्नेचर कैसा होना चाहिए। देखिए आप आप खुद से, यदि आप एक्सपर्ट हैं, नो डाउट यदि आप एक्सपर्ट हैं तो आप खुद से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। यदि आपके मन में थोड़ा सा भी शंका है, हिचकिचाहट है, तो आप बेशक जो साइबर कैफ़े वाला है उसके पास जाइए, वो लोग फॉर्म डालते रहते हैं, क्योंकि वो लोग को ये फॉर्मेट पता रहता है कि कितना मतलब साइज़ का और कितना उसका डायमेंशन होना चाहिए आपकी फ़ोटोग्राफ की या फिर आपकी सिग्नेचर की डॉक्यूमेंट्स कैसा होना चाहिए, है ना। तो ये होनी चाहिए। अब देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि पीडीएफ फॉर्मेट में आपकी डॉक्यूमेशन डॉक्यूमेंटेशन जो है वो अपलोड होगी एज के रिगार्डिंग या फिर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग। तो आपको साथ में सीनियर सेकेंडरी एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट या फिर मैट्रिकुलेशन के सर्टिफिकेट लेके जाना होगा। लास्ट डेट मैंने बता दिया है, तो लास्ट डेट के के लिए आप इंतज़ार नहीं करेंगे। आपको इसमें फ़ी जो लगेगी वो सिर्फ वन हंड्रेड रुपीज़ लग रही है, और हो सकता है कि साइबर कैफ़े वाला अप्लाई करने के पचास या सौ ले, तो कुल मिला के आपको दो सौ के आसपास लग सकती है। यदि आपसे साइबर कैफ़े वाला बोल रहा है कि आप सौ रुपये दीजिए भरने के, तो आप उसे थोड़ा सा बोलिए कि भैया मैं मैं इस पर सौ रुपये ऑलरेडी पे कर रहा हूँ। यदि ये फॉर्म ना पाँच सौ की होती तब आप कम से कम पचास से ऊपर मांगते। तो इस रेशियो से देखिए सौ रुपये मैं दे रहा हूँ, तो अब ये नहीं कि मैं मैं दस ही आपको दूंगा, हाँ आप पचास रखिए, सौ मत मांगिए, तो वो कर देंगे। स्टूडेंट है, आपके पचास बच जाएंगे, तो आप इस पचास से फ़ोटो निकलवा सकते हैं एच डी में, याद रहे। बाकी यहाँ पे सब कुछ दिया हुआ है, बाकी मैंने बता ही दिया कैसा क्या रिजर्वेशन को फॉलो किया जाएगा, लास्ट डेट क्या है। एक बार यदि फ़ी हो गया जमा तो रिफंड नहीं होगा, इसीलिए मैं कहता हूँ कि फॉर्म जब भी आप अप्लाई करेंगे बारीकी से देखेंगे हर चीज़ को। हम्म अब देखिए एडमिट कार्ड जो होगा इसकी इसी वेबसाइट पे आएगी। इसके बाद देखिए आपका एडमिट कार्ड जो होगा डाउनलोड होगा यहीं पे, और उसके बाद रिटर्न एग्जामिनेशन, पीटी, पीएसटी, ये सब चीज़ के आधार पर होगा। मैं सब कुछ बता देता हूँ, आप थोड़ा सा धैर्य रखिए। अब देखिए आपका जो पीईटी जो होगा और पीएसटी वो कैसे होगा। जो सारे कैंडिडेट जो कि रजिस्टर्ड कर चुके हैं इस एडवर्टाइजमेंट के थ्रू से या फिर क्लोजिंग डेट से पहले, उनका एक्सेप्ट यदि हो गया है तो उनको इस एग्ज़ाम में कंडक्ट करने के लिए दिया जाएगा, है ना। पीईटी जो कि सिर्फ आ, मतलब दौड़ने के लिए होगा, और इस दौड़ जो होगा ये पीईटी का दौड़ ये कितना होगा, पाँच किलोमीटर होगा, और टाइमिंग क्या रहेगी, चौबीस मिनट में। देखिए मैं एक चीज़ हमेशा प्रीवियस वीडियो में भी बताता हूँ, कोई भी चीज़ की हैबिट डालने के लिए आपको लगते हैं ट्वेंटी टू डेज़, बाईस दिन, है ना। बाईस दिन किसी भी चीज़ के प्रति लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला, लेकिन हैबिट अच्छी होनी चाहिए।
आप ग्रुप बनाइए। देखिए ये सब डिफेंस की जो प्रिपरेशन होती है ये ग्रुप की चीज़ होती है। आप अकेले इसमें या तो बहुत ही मतलब दस बार <laughs> ब्रेकअप हो चुका है आपका किसी के साथ, तभी आप ये चीज़ अकेले कर सकते हैं, नहीं तो फिर मेरे ख्याल से ये चीज़ थोड़ा ग्रुप में ही होना चाहिए, है ना। बाकी डिमोटिवेटेड फील करने लगते हैं लोग, एक दिन, दो दिन, दस दिन, बाईस दिन टाइम लगता है यार, बाईस दिन में कुछ दिन और दो चार दिन जोड़ दो बाईस में तो ये फरवरी की पूरे महीने हो जाती है, है ना। तो इसीलिए इसमें ग्रुपिंग आप बनाइए, ग्रुपिंग अच्छे दोस्त के साथ बनाइए जो प्रिपरेशन पे ध्यान रखता हूँ। अब ये नहीं कि आजकल के बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं ट्वेल्थ के अराउंड के, आप उससे पूछे क्या करते हो तो वो बोलेगा डिफेंस की प्रिपरेशन करता हूँ। थोड़े पॉजिटिव पर्सन के साथ रहिए जिनका थोड़ा सा पढ़ाई के प्रति लगाव हो। ऑब्वियसली आपको दो चार ऐसे मिल ही जाएंगे, या फिर नहीं भी मिले और उनके साथ आपका मजबूरी है मतलब रखना, तो आप एटलीस्ट फिजिकल के लिए आप उनसे संपर्क कर सकते हैं, उनके साथ रह सकते हैं ताकि अपना फिजिकल हो जाए। अब देखिए यहाँ पे बाकी चीज़ मैं बता देता हूँ। पीएसटी के लिए यहाँ पे मैंने बताया कि कैसे क्या होना चाहिए। हाइट जो है वो एक सौ सैंतीस सेंटीमीटर होना चाहिए और चेस्ट जो है पाँच सेंटीमीटर का एक्सपेंशन होना चाहिए। इसमें कोई रिजर्वेशन नहीं है एक्सेप्ट इन कैंडिडेट्स के लिए, है ना। रिटन एग्जामिनेशन कैसा होगा वो मैंने बता दिया। कुल मिला के सौ मार्क के क्वेश्चंस होंगे, आपको सौ मिनट एक सौ बीस मिनट दिए जाएंगे, यानी कि दो आवर दो घंटे में आपको सॉल्व करने हैं सौ क्वेश्चंस सौ मार्क के रिगार्डिंग, है ना। और देखिए सौ मार्क्स में निगेटिव नहीं है, निगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं दिया गया है, तो आप इस चीज़ का टेंशन मत लीजिएगा कि निगेटिव मार्किंग है। अब ये नहीं कि निगेटिव मार्किंग नहीं तो कुछ भी लगा के आ जाऊँगा, अरे यार मेरा तो पैंतीस प्रतिशत से ऊपर आ ही जाएगा। सरकार मेरिट लिस्ट बनेगी यहाँ पे, यदि आपका अच्छे मार्क नहीं है ना तो एक वो भी कॉज बन जाएगा मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आने से। तो और जो भी यहाँ पे आप सब्जेक्ट देख रहे हैं ये ट्वेल्थ ट्वेल्थ के आधार पे होगा, है ना। तो आप देखिए आप ट्वेल्थ में मैथ पढ़े हैं, साइंस के हैं तो इंग्लिश हिंदी आता ही है जो कि कंपलसरी रहता है, जीके जीएस और ये तो इसके बिना तो General competition है ही नहीं। तो ये चीज़ आपको थोड़े से तगड़े रखने हैं, आपके रिटर्न जो है वो ऑब्वियसली निकल जाएगी। आप रिटर्न के लिए मेरे साथ भी संपर्क कर सकते हैं, बहुत सारे वीडियो मैंने टेलीग्राम का लिंक भी दे के रखा है, आपको भी दे दूंगा, इसमें कौन सी बड़ी बात है। पर आगे मैं वीडियो बनाऊंगा तो वहाँ पे आपको टेलीग्राम की लिंक या ग्रुप में बना दूंगा। पहले आप लोग फॉर्म को अप्लाई कीजिए और जितने भी सारे बंदे अप्लाई कर रहे हैं वो 15 डेज़ के अंदर यदि ये वीडियो देख रहे हैं तो वो लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करें या फिर लाइक करें। उसके आधार पर मैं टेलीग्राम की channel क्रिएट कर दूंगा और आप लोग वहाँ पे खुद भी ग्रुप डिस्कशन कर सकते हैं और मैं भी आपको मोटिवेट करता रहूँगा यदि मेरे पे ट्रस्ट है तो। नहीं तो अदरवाइज बहुत सारे ऐसे टीचर्स हैं, ट्यूटर्स हैं, मोटिवेटर हैं, इंस्ट्रक्टर हैं यूट्यूब पे, आप वहाँ पे जा सकते हैं।
अब देखिए आपकी एग्जामिनेशन का सारा इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगा या फिर हमारे YouTube channel doctor Shandilya lectures पे भी आपको मिल जाएगी। हालांकि ये वीडियो बहुत दिन बाद मैं दे रहा हूँ, आपको पता होना चाहिए कि मैं भी पढ़ाई करता हूँ और किस चीज़ की पढ़ाई करता हूँ ये मैं प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूँ। अब देखिए यहाँ पे देखिए क्लियर क्लियर लिखा हुआ है, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड होना चाहिए, साइंस सब्जेक्ट होना चाहिए, तो आर्ट वाले किनारे हो जाओ, दूसरे Exams हैं आप लोगों के लिए। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जामिनेशन ये चीज़ होगी, उसके बाद जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और उसके बाद सारी चीज़ की वेरिफिकेशन आपकी होगी, फिर आपका लग जाएगा जॉब। टेंशन मत लीजिए, मेरिट लिस्ट बन जाएगा आपका। मोड ऑफ सिलेक्शन यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए मोड ऑफ सिलेक्शन यहाँ पे अब दे रहा है कि पैंतीस प्रतिशत, तो पैंतीस प्रतिशत आपका क्वालिफाइंग मार्क है, मतलब चलो पैंतीस प्रतिशत रिटर्न में आ गया तो हाँ आप क्वालिफाई हो गए। अब ये नहीं कि चलो यार सौ में से पैंतीस मार्क आ गए अब तो निश्चिंत हो गया मेरा सिलेक्शन, ऐसा कुछ नहीं यार, सौ में से सौ लाने वाले भी हैं यहाँ पे। तो आप कोशिश करें कम से कम, कम से कम, कम से कम, है ना, कितना लाना है मैंने बता दिया। देखिए वही बोला यहाँ पे qualifying person means less than scoring thirty five percent को नहीं माना जाएगा। मेरिट लिस्ट जो होगी वो हर एक, हर एक स्टेट के लिए या फिर हर एक यूनियन टेरिटरीज के लिए बनेगी, तो उसके आधार पे आपका सिलेक्शन होगा। सो बी पॉजिटिव। अब देखो यहाँ पे एज का, एज के आधार पे भी प्रेफरेंस मिलेगी। अब मान लो कि आपका मेरिट लिस्ट नहीं बना, आप सोचोगे कि मेरा तो पचासी मार्क है, सब कुछ है, फिर भी मेरे से जो बड़े भैया थे उनका हो गया, तो हाँ यहाँ पे एज प्रेफरेंस दिया जाएगा। मान लो कि किसी का बाईस साल आठवां महीना चल रहा है और तुम्हारा बाईस साल चल रहा है, तो इसका सिलेक्शन पहले होगा आपसे, तो ये है एज प्रेफरेंस उल्टा। होप कि बहुत कुछ आपको पता चल गया हो, तो आप लोग सीधा भी भाग के जाइए, अप्लाई कीजिए, कोई भी इशू नहीं है। जो कुछ भी होगा मैं यहाँ पे बताते रहूँगा। फिजिकली डिजेबल नहीं अप्लाई कर सकते हैं, सौ रुपये लगेंगे, यहाँ पे आपको दिया गया है, है ना। अब देखिए यहाँ पे जो कैंडिडेट एससी है, एसटी है या फिर एक्स सर्विसमैन है, इनको एग्जेम्प्टेड कर दिया गया है पेमेंट फीस से, है ना, इनको नहीं देना है, free of cost. Date of birth और नेम सब कुछ आप सही से देख लेंगे और ये मैट्रिकुलेशन के आधार पे होना चाहिए, सब कुछ आप सही से चेक करते जाएंगे, डॉक्यूमेंट्स जितने भी सारे आप अपलोड किए होंगे। तो ये वीडियो आप सही से देख लीजिए, फिर भी कोई दिक्कत आपको होती है तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, और हमें कांटेक्ट करने से ज़्यादा आपको यदि CISF की ट्वेल्व ये नंबर पे है तो आप इस पर भी कांटेक्ट हो सक कर सकते हैं, हालांकि ये नंबर्स रिसीव नहीं होते हैं।
तो आप मार्च के भरोसे नहीं रहेंगे, फॉर्म अप्लाई हो रहा है तो फॉर्म अप्लाई कर दीजिए मेरे दोस्त, है ना। और सबसे बड़ी बात, फ्रॉड से सावधान रहना है, उसमें नहीं फंसना है। तो होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो, और ये बात मुझे कैसे पता चलेगी कि आपको वीडियो अच्छा लगा, तो लाइक कीजिए, और क्या कह सकते हैं, लाइक कीजिए और पॉजिटिव रिव्यू दीजिए, है ना। और पॉजिटिव जहाँ पे होती है वहाँ पे निगेटिव भी होती है, तो मुझे किसी से कोई गिला शिकवा नहीं। कोई भी दिक्कत होती है आप सीधा कमेंट बॉक्स पे कमेंट कीजिए, मेरे द्वारा जो भी हेल्प बन पाती है मैं करूँगा ज़रूर। Thanks for being here and supporting me. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सुरक्षित रहें, घर पे रहें और अपनी पढ़ाई को जारी रखें। Wish you a better life ahead. Thanks.